Hello viewers, welcome back to our YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि d pharma में गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन कब से होंगे, उसका प्रोसीजर क्या है और क्या-क्या इंपॉर्टेंट डेट्स रहेंगे और क्या-क्या आपको करना होगा। तो मैं इस सब में आपको डिटेल में बताऊंगा। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें भी मैंने बताया था, लेकिन आपको डाउट्स रहे तो मैंने सोचा क्यों ना एक सेपरेट वीडियो इसके लिए बना दी जाए दोबारा से, जिससे आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएँ। तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, d pharma में गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको, अगर आप यूपी से हैं, मैं यूपी की बात कर रहा हूँ, ये पहले क्लियर कर देता हूँ। अगर आप यूपी से हैं तो आपको जी कप का फॉर्म जो है अप्लाई करना होगा। G cup, J double E C U P, G cup, ठीक है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है joint entrance exam council Uttar Pradesh. तो इसके ज़रिए आपको जो है d pharmacy के लिए अप्लाई करना होगा, उसके बाद आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा। जी कप का जब फॉर्म आप अप्लाई करोगे तो उसमें ग्रुप रहते हैं, जो pharmacy के रहते हैं वो अलग सेपरेट रहते हैं। उन ग्रुप्स में ई ग्रुप बोलते हैं, जिसमें भी दो पार्ट्स होते हैं। जैसे ई ग्रुप हो गया pharmacy के लिए, और pharmacy में दो ग्रुप, ई ग्रुप के भी दो सब पार्ट होते हैं, जिन्हें हम ई वन और ई टू बोलते हैं। ई वन ग्रुप जो होता है वो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो वाले बच्चों के लिए होता है, और जो ई टू ग्रुप होता है वो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाले बच्चों के लिए होता है। तो दोनों बच्चे जो हैं, जो अब एलिजिबल होते हैं d pharma करने के लिए, तो वो जी कप में अपने अकॉर्डिंग, अगर वो बायो के हैं तो ई वन ग्रुप से अप्लाई करते हैं, और वो मैथ से हैं तो वो ई टू ग्रुप से अप्लाई करते हैं। फिर इसका जो पेपर होता है, पेपर के बाद में रिज़ल्ट आता है। रिज़ल्ट आने के बाद में आपकी काउंसलिंग होती है। काउंसलिंग होने के बाद में आपको कॉलेज मिलता है अगर आपकी रैंक अच्छी है तो। इसके बाद जब आपको कॉलेज मिलता है, आप वहाँ पे जाकर सिंपली अपने डॉक्यूमेंट को वेरीफाई कराते हैं, उसके बाद में आपका एडमिशन जो है वो हो जाता है। इसमें अच्छा एक चीज़ बता दूं मैं आपको, इसके फॉर्म कब आते हैं, इस चीज़ को आप बहुत ध्यान से सुन लीजिए, समझ लीजिए इसके फॉर्म कब आते हैं। देखिए, मार्च मार्च लगभग आधा बीत चुका है, बीत ही जाएगा, आधा मार्च बीत जाएगा। अब ऐसा समझिए कि आप फॉर्म आने ही वाले हैं या आ चुके, आपको कैफ़े पे या खुद से जी कप की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक करना होगा कि फॉर्म जो है आ गए हैं या नहीं आ गए। अगर आप नहीं चेक कर पाते या नहीं करने करना जानते हैं तो आप कोई भी कैफ़े पर जाकर आप पता कर लेंगे कि जी कप के फॉर्म आ गए हैं या नहीं है। आपको diploma in pharmacy के लिए अप्लाई करना है ई ग्रुप में, तो वो आपको सब कुछ बता देगा कि कब फॉर्म आएंगे।
फ़िलहाल आप ऐसे मान के चलिए कि मार्च में, हाफ मार्च के बाद में फॉर्म कभी भी आ जाते हैं, तो आप समझ के चलिए कि आपको ध्यान देन रखना है इस चीज़ का कि फॉर्म आने वाले हैं, आपको पता करते रहना है। इसके बाद मई जून में इसका एग्ज़ाम हो जाता है। फिर एग्ज़ाम जो होने के बाद में लगभग एक मंथ में आपका रिज़ल्ट जो है डिक्लेयर हो जाता है। फिर आपकी काउंसलिंग हो जाती है और काउंसलिंग होने के बाद में आपका जो है एडमिशन हो जाता है। तो बस यही था प्रोसीजर इसका। बाकी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।